Hello everyone, welcome to Ayurvedic formulation. तो आज से अपन स्टार्ट करने वाले हैं द्रव्य गुण को, ठीक है। तो द्रव्य गुण में आपके दो पेपर होते हैं, एक पेपर वन होता है और एक पेपर टू होता है। तो पेपर वन के फर्स्ट पॉइंट को आज अपन कवर करेंगे। उसमें क्या है, आपके सिलेबस में है द्रव्य गुण शास्त्र की परिभाषा और लक्षण ऑफ सप्त पदार्थ। सप्त पदार्थ में क्या क्या है, तो द्रव्य है, रस है, गुण है, वीर्य है, विपाक है, प्रभाव है और कर्म है, ठीक है। तो इसके बारे में आज अपन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखिए द्रव्य गुण शास्त्र की परिभाषा क्या है। तो द्रव्य गुण शास्त्र की परिभाषा, द्रव्याणाम नाम रूपाणि गुण कर्माणि सर्वशः, यानी कि जिस शास्त्र में द्रव्यों के नाम रूप यानी कि उसके परिचय, ठीक है, गुण कर्माणि सर्वशः, द्रव्यों के गुण और कर्मों का विवेचन और प्रयोगश्च वर्णयन्ति, और द्रव्यों के प्रयोगों का वर्णन कि किस व्याधि में किस तरीके से द्रव्यों का प्रयोग किया जाता है उनका विवेचन किया जाता है। यस्मिन द्रव्य गुणम ही तत्, उस शास्त्र को हम द्रव्य गुण कहते हैं। फिर से देखिए, द्रव्याणाम नाम रूपाणि, जिस शास्त्र में द्रव्यों के नाम रूप यानी कि उनके परिचय परिचय गुण कर्माणि सर्वशः, उन द्रव्यों के गुण कर्मों का और प्रयोगश्च वर्णयन्ते, द्रव्यों के प्रयोगों का वर्णन किया जाता है, उनका विवेचन किया जाता है। यस्मिन द्रव्य गुणम ही तत्, उस शास्त्र को हम क्या कहते हैं, द्रव्य गुण कहते हैं, ठीक है। अब इसका प्रयोजन क्या है, तो बोल रहे हैं कि द्रव्य गुण शास्त्र जो है वो अत्यधिक उपयोगी और महत्वपूर्ण है। जिस तरीके से हमारे आयुर्वेद के सिद्धांत है, हमारे आयुर्वेद के प्रयोजन हैं, क्या बताए गए हैं, स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम च, यानी कि स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य का रक्षण करना और आतुर यानी कि रोगी के विकारों का प्रशमन करना। उसी प्रकार हमारे द्रव्य गुण शास्त्र का भी प्रयोजन यही है कि स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना और रोगी के रोगों का शमन करना, प्रशमन करना, किसके द्वारा, तो द्रव्यों के द्वारा, ठीक है। द्रव्यों के द्वारा ही रोगी के स्वास्थ्य के स्वास्थ्य को बनाए रखने का प्रयास करना और रोगी, ठीक है ना, आतुर के विकारों का शमन करने का प्रयास करना ही द्रव्य गुण का भी प्रयोजन है। उसके बाद क्या बोल रहा है, कारण या साधन के रूप में द्रव्य। द्रव्य को कारण या साधन के रूप में बताया गया है। अब देखिए, भिषक द्रव्याण उपस्थाता रोगी पाद चतुष्टयम। भिषक यानी कि ये आपने चिकित्सा के चतुष्पाद चार पाद पढ़े होंगे। भिषक यानी कि क्या होता है, प्रैक्टिशनर या फिर वैद्य हो गया, ठीक है। द्रव्य यानी कि क्या होता है, आपकी ड्रग्स हो गई, मेडिसिन हो गई। उपस्थाता यानी कि अटेंडर हो गया और रोगी यानी कि पेशेंट हो गया। तो इन सबको क्या बताया गया, पाद चतुष्टयम, चिकित्सा के चतुष्पाद बोला गया है। और क्या बोला है, गुणवत कारणम ज्ञेयम विकार व्युपशांतये, यानी कि इन सभी चार पादों के गुणवान होने के कारण ही क्या होता है, विकार व्युपशांतये, विकार यानी कि कोई भी व्याधि का शमन होता है, वो शांत होती है, ठीक है। तो इन सब में कारण या साधन रूप को द्रव्य बताया गया है, ठीक है। साधन रूप कौन है, द्रव्य है। अब देखिए क्या बोल रहा है, जिस प्रकार से वैद्य क्या है, वैद्य क्या होता है, कर्ता होता है, यानी कि कार्य को करने वाला रहता है। उसको अपने कार्य को सफल बनाने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ती है, साधन रूप में, कारण के रूप में द्रव्य की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो द्रव्यों के द्वारा चिकित्सा का संपादन किया जाता है, तो कारण रूप द्रव्य कौन है, कारण रूप साधन कौन है, तो द्रव्य को माना गया है। क्यों माना गया है? क्योंकि वैद्य को करता है, ठीक है ना, उसको अपने कार्य करने के लिए, चिकित्सा कार्य को करने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ती है? साधन कारण रूप में द्रव्य की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। उसके बाद क्या बोल रहा है कि शास्त्र में चिकित्सक को धनुष के समान साथ समानता दी गई है। धनुष यानी कि जो धनुष को चलाया करता है, ठीक है, तीर कमान जो चलाया करता है उसको क्या बताया गया है शास्त्र में, शास्त्र में चिकित्सक को धनुष के समान रहता है, ठीक है, समानता बताई गई है। क्यों बताई गई है उसके बारे में देखिए कि क्या बोल रहे हैं कि जिस प्रकार धनुष यानी कि धनुष चलाने वाले को साधन के रूप में किसकी आवश्यकता पड़ती है, तीरों की आवश्यकता पड़ती है अपने लक्ष्य को भेदने के लिए, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। उसी प्रकार वैद्य को अपने कारण रूप साधन रूप में किसकी आवश्यकता पड़ती है, द्रव्यों की आवश्यकता पड़ती है चिकित्सा को करने के लिए। इसीलिए शास्त्र में चिकित्सक को धनुष के समान समानता बताई गई है। समझ में आपको क्यों बताई गई है कि क्यों जिस प्रकार धनुष यानी कि धनुष चलाने वाले को अपने साधन रूप में तीरों की आवश्यकता पड़ती है अपने लक्ष्य को भेदने के लिए, लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, उसी प्रकार वैद्य यानी कि चिकित्सक को अपने कारणभूत या साधनभूत द्रव्यों की आवश्यकता पड़ती है किस कर्म को करने के लिए, चिकित्सा को संपादन करने के लिए, चिकित्सा को सफल बनाने के लिए। इसीलिए वैद्य को जो है, ठीक है, धनुष को यानी कि चिकित्सक को धनुष के समान समानता बताई गई है। अब देखते हैं महत्व क्या है द्रव्य गुण शास्त्र का, हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं। तो देखिए क्या बता रहा है, चिकित्सा कार्य को सफल बनाने के लिए, ठीक है, उसका संपादन करने के लिए औषधियों का युक्ति पूर्वक और योजना पूर्वक प्रयोग करना अत्यंत आवश्यक है। ठीक है, अगर हम औषधियों का युक्ति पूर्वक और योजना पूर्वक का प्रयोग नहीं कर पाएंगे तो हमें चिकित्सा कार्य में कभी भी सफलता नहीं मिलेगी, हमें हमेशा निराशा को ही देखना पड़ेगा। ठीक है, तो इसीलिए बोल रहा है कि द्रव्यों का पूर्ण रूप से परिचय होना कि द्रव्य कौन सी है, उनके गुण कर्मों का ज्ञान होना, संयोग विविध कल्पनाओं का ज्ञान होना, उनके प्रयोग यानी कि किस तरीके से किस व्याधि में कितनी मात्रा में प्रयोग करना है, इन सभी का ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है, तभी हमें चिकित्सा कार्य में सफलता मिलेगी। ठीक है, अन्यथा हमें चिकित्सा कार्य में सफलता नहीं मिल पाएगी। फिर क्या बोल रहा है, द्रव्य साधन होने के कारण शास्त्र के समान बताया गया है। ठीक है, द्रव्य को किसके समान बताया गया, शास्त्र के समान बताया है। जिस तरीके से हम शास्त्र को अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, उसका अच्छी तरीके से फॉलो करेंगे तो हमारे लिए वो हितकर होगा, अन्यथा वह मृत्यु कारक है। ठीक है, वो हमारे लिए किसी काम का नहीं है, अहितकर है। उसी प्रकार क्या बोल रहा है कि जिस प्रकार उसी प्रकार अगर हम द्रव्य को ज्ञान पूर्वक प्रयोग करेंगे, द्रव्यों का हम ज्ञान पूर्वक प्रयोग करेंगे, उसे अच्छी तरीके से समझकर जानकर, तो वो क्या रहेगा, जीवनदायक रहेगा। और किसके समान बताया गया, अमृत के समान क्या रहेगा, प्राण रक्षक यानी कि प्राणों की रक्षा करने वाला रहेगा। और अगर हम इसे अज्ञानता पूर्वक प्रयोग करेंगे तो वो कैसा रहेगा, विष के समान प्राण हर यानी कि प्राणों का हरण करने वाला रहेगा। ठीक है, तो इसीलिए बोल रहा है कि द्रव्य को शास्त्र के समान बताया गया है कि जिस प्रकार शास्त्र को हम अच्छी तरीके से पढ़ेंगे तो वो हमारे लिए हितकर है, अन्यथा वो अहितकर है। उसी प्रकार अगर द्रव्यों का ज्ञान पूर्वक प्रयोग होगा तो वो क्या रहेगा, जीवनदायक रहेगा और अमृत के समान प्राणों की रक्षा करने वाला रहेगा। अन्यथा अज्ञानता पूर्वक प्रयोग करेंगे तो वो विष के समान प्राण हर प्राण प्राणों का हरण करने वाला रहेगा। तो ये हमने उसका महत्व देख लिया। अब क्या बोल रहा है, आयुर्वेद की परिभाषा बताई गई है और आयुर्वेद की परिभाषा को बताते हुए द्रव्य गुण का महत्व बताया गया है, या फिर इस तरीके से कहा जा सकता है कि द्रव्य गुण का महत्व बताते हुए आयुर्वेद की परिभाषा बताई गई है। कहाँ पर बताई गई है? तो चरक संहिता के सूत्र स्थान के अध्याय तीस में बताई गई है। क्या बोल रहे हैं आप देखिए, यतश्च आयुष्याणि अनायुष्याणि च द्रव्य गुण कर्माणि वेद्यते तो अप्य आयुर्वेद, यानी कि जिस शास्त्र में आयुष्याण यानी कि आयु को बढ़ाने वाले और अनायुष्याण यानी कि आयु को नहीं बढ़ाने वाले द्रव्यों के, ठीक है, द्रव्यों के गुण कर्माणि, गुण और कर्मों का वर्णन बताया गया है, उनके ज्ञान का बताया गया, वर्णन बताया गया, उस शास्त्र को हम क्या कहते हैं, आयुर्वेद कहते हैं। तो बोल रहा है कि जिस शास्त्र में यतश्च आयुष्याण आयु को बढ़ाने वाले आयुवर्धक द्रव्यों और अनायुष्याण आयु को नहीं बढ़ाने वाले द्रव्यों का गुण कर्मों के बारे में विवेचन बताया गया, उनका विवरण वर्णन बताया गया है, तो अब आयुर्वेद उससे क्या कहते हैं, उस शास्त्र को हम क्या कहते हैं, आयुर्वेद बताया गया है, आयुर्वेद कहते हैं। ठीक है, तो आयुर्वेद की परिभाषा बताते हुए द्रव्यों द्रव्य गुण का महत्व भी बताया है उन्होंने। ठीक है, और क्या बोल रहे हैं कि आयुर्वेद का शाश्वतत्व भी किससे रहता है, द्रव्यों के स्वभाव की नित्यता के आधार पर ही सिद्ध किया जाएगा। ठीक है, अब चलिए देखिए, द्रव्य गुण विज्ञान को दो भागों में विभाजित किया गया। एक तो पदार्थ विज्ञान, जिसमें हम सप्त पदार्थों के बारे में पढ़ेंगे। सप्त पदार्थ हमारे कौन कौन से हैं, तो द्रव्य है, गुण है, कर्म है, रस है, वीर्य है, विपाक है और प्रभाव है। और क्या बताया गया है, किस भाग है, द्रव्य विज्ञान के में विभाजित किया गया है। द्रव्य विज्ञान में हम द्रव्यों के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो द्रव्य विज्ञान को भी तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला है नाम रूप विज्ञान, योग विज्ञान और संयोग विज्ञान। योग विज्ञान को पुनः दो भागों में विभाजित किया गया है, गुण कर्म विज्ञान और प्रयोग विज्ञान। अब चलिए एक एक चीज को समझते चलिए। द्रव्य विज्ञान यानी कि आपको समझ में आ रहा है जिसमें द्रव्यों का वर्णन किया गया, तो कौन कौन से द्रव्य, वनस्पतिक द्रव्य, जांगम द्रव्य, खनिज द्रव्यों आदि का विस्तृत वर्णन हो, विस्तृत अध्ययन करते हैं हम, उस शास्त्र को क्या कहते हैं, द्रव्यगुण विज्ञान कहते हैं। अब नाम रूप विज्ञान क्या है, नाम रूप विज्ञान को हम क्या कहते हैं, फार्माकोग्नोसी कहते हैं। ठीक है, नाम रूप आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, जिसमें द्रव्यों के नाम, कुल यानी कि उसका फैमिली, जाति यानी कि उसका स्वरूप हो जाएगा, ठीक है, जाति यानी कि स्पीसीज हो जाएगा, बाह्य स्वरूप हो जाएगा उसका मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, आभ्यंतर स्वरूप यानी कि उसके इंटरनल कैरेक्टर्स क्या है, माइक्रोस्कोपिक स्टडी करेंगे। ठीक है, और उसके बाद उस उत्पत्ति स्थान यानी कि उसका हैबिटेट आदि का विचार किया जाता है, उसे क्या कहते हैं, नाम रूप विज्ञान। नाम से आपको समझ में आ रहा है। ठीक है, नाम रूप विज्ञान जिसमें द्रव्यों के नाम रूप है ना, ठीक है ना, नाम रूप आदि यानी कि नाम हो जाएगा उसका, कुल हो जाएगा, फैमिली यानी कि जाति हो जाएगी, उसकी स्पीसीज कौन सी है, उसके मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, उत्पत्ति कहाँ पर हो रही है, उसका हैबिटेट आदि का विचार किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, नाम रूप विज्ञानी, ठीक है। देश काल आदि के प्रभाव का भी ज्ञान आवश्यक होता है। उसके बाद क्या बोला देखिए, संयोग विज्ञानी। संयोग विज्ञानी आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, संयोग हो रहा होगा। फार्मेसी, भैषज्य कल्पना आप सेकंड ईयर में पढ़ते हो, भैषज्य कल्पना में क्या होता है, ठीक है, तो औषधियों का संग्रह करते हैं, ठीक है ना, विभिन्न प्रक्रियाओं के द्वारा। क्यों पढ़ते हैं हम भैषज्य कल्पना को? भैषज्य कल्पना ये है क्योंकि कोई भी द्रव्य जो है उन्हें हम मूल रूप में ग्रहण नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप किसी पेड़ की जड़ है तो उसे हम उसके मूल रूप में जड़ को तो नहीं खा सकते हैं, तो उसे विभिन्न प्रक्रियाओं के द्वारा जो रहते हैं ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है ताकि हम उसे ईजिली ग्रहण कर सके, पहला पॉइंट। और दूसरा, उसे और अधिक गुणवान बनाने के लिए, उसकी वीर्यवत्ता को बढ़ाने के लिए, ठीक है, उसमें जो रहता है चेंजेस किए जाते हैं। पंचविध कषाय कल्पना का वर्णन किया जाएगा, ठीक है ना, मूल जो कषाय कल्पना मतलब बताई गई है, ठीक है, उन्हीं से बाकी सारी कल्पनाओं का निर्माण किया जाता है। तो ये इस भैषज्य कल्पना है। संयोग यानी कि दो या दो से अधिक प्रक्रियाएं कर करके ऐसी चीज़ों का निर्माण करना जो हमारे शरीर के लिए हितकर हो, हम उसे ग्रहण कर सकें, पहली चीज़। दूसरी चीज़, हम उसे ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकें कि ग्रहण तो कर ही सकें लेकिन उसमें उसके गुणों को इंक्रीज करना, ठीक है, उसे वीर्यवान बनाना, तो ये सारी चीज़ें होती हैं संयोग करना। तो अब संयोग करने के लिए सबसे पहले आप क्या करोगे, द्रव्यों को संग्रहण करोगे, उसे कलेक्ट करोगे, उसके बाद संरक्षण यानी कि उसका आप स्टोरेज करोगे, ठीक है। उसके बाद भैषज्य निर्माण प्रक्रिया के द्वारा विभिन्न कल्पनाओं के द्वारा जो रहता है उसका निर्माण किया जाएगा, उसे ऐसी चीज़ में कन्वर्ट किया जाएगा ताकि उसे हम इजीली ग्रहण कर सकें, और दूसरा उसे अधिक गुणवान बनाने के लिए विविध कल्पनाओं का महत्व तथा द्रव्य द्रव्य का विलेयत, द्रव्य की विलेयता के आधार पर औषध निर्माण। विलेयता यानी कि द्रव्य कितना जो होता है, ठीक है ना, घुलनशील है, मिल जा रहा है, ठीक है, उसके आधार पर औषध का निर्माण करना। इन सारी चीज़ों का अध्ययन हम किसमें करते हैं, तो संयोग विज्ञान में। संयोग यानी कि संयोग हो रहा है, उसमें हम विभिन्न कल्पनाओं का निर्माण कर रहे हैं संयोग करके, ठीक है। तो ये चीज़ हम किसमें पढ़ते हैं, भैषज्य कल्पना भी कहते हैं, संयोग विज्ञानी फार्मेसी। उसके बाद क्या है देखिए, योग विज्ञान। अब हमने किसी कल्पनाओं का निर्माण किया तो कल्पनाओं के निर्माण से हमने क्या बनाया, योग बनाया। जैसे बहुत सारे आसव बनाए, अरिष्ट बनाए, वटी बनाए, चूर्ण बनाए, तो ये सारे क्या है, योग हैं, ठीक है। तो उसके बारे में, तो योगों का क्या करेंगे हम, निश्चित मात्रा में ग्रहण करते हैं, निश्चित काल में ग्रहण करते हैं, और उसका प्रयोग मार्ग की किस व्याधि में किस तरीके से उसका प्रयोग किया जाता है उसे हम किसके अंतर्गत पढ़ते हैं, योग विज्ञानी के अंतर्गत। अब इसके योग विज्ञानी को पुनः दो शाखाओं में विभाजित किया गया है। पहला कौन सा हो जाएगा, गुणकर्म विज्ञान, फार्माकोडायनेमिक्स। अब इसमें कुछ टर्म्स आते हैं, एक फार्माकोडायनेमिक्स आता है, एक फार्माकोकाइनेटिक्स आता है और एक फार्माकोथेरेपेटिक्स आता है, ठीक है।
अब देखिए डायनेमिक्स आपको आप किस तरीके से याद रखेंगे, डी से आप डायनेमिक याद रखिए और डी से आप ड्रग याद करिए, ठीक है। तो what does drug do to the body, ठीक है, ड्रग हमारी बॉडी में जब जाती है तो वो ड्रग हमारी बॉडी में क्या इफेक्ट पहुंचाती है, उसकी क्या मैकेनिज्म है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हम किसके अंतर्गत पढ़ते हैं, फार्माकोडायनेमिक्स, यानी कि what does drug do to the body, ठीक है। ड्रग हमारे बॉडी में जब अंदर जाती है तो वो क्या इफेक्ट करती है, क्या मैकेनिज्म दिखाती है, तो वो है फार्माकोडायनेमिक्स। फार्माकोकाइनेटिक्स में क्या आता है, what does body response to the drug, ठीक है, बॉडी क्या रिस्पॉन्स करती है। अब देखिए जैसे भी हमने किसी भी ड्रग का सेवन किया तो उसका एक एडिक्वेट कंसंट्रेशन चाहिए होता है, ठीक है ना, हमारे बॉडी पे रिस्पॉन्स करने के लिए। दूसरा उसकी एक स्पेसिफिक साइट होती है, वहां पर जाकर के वो रिस्पॉन्स करती है, ठीक है। तो वो अपनी साइट पे कैसे पहुंचेगी, तो सिस्टमिक सर्कुलेशन में जब जाएगी तो वो अपनी साइट पे रीच करेगी और उसका जब एडिक्वेट कंसंट्रेशन होगा तब वो हमारी बॉडी पे रिस्पॉन्स करेगी। तो what does body do to the, समझ रहे हैं, बॉडी उसके ड्रग की तरफ क्या रिस्पॉन्स करती है, उसको उसके स्पेसिफिक ऑर्गन पे, उसकी स्पेसिफिक साइट पे ले जाती है और उसका एक्शन परफॉर्म करवाने में उसको मदद करवाती है। तो वो किसके अंतर्गत पढ़ेंगे हम, फार्माकोकाइनेटिक्स। और फार्माकोथेरेपेटिक्स, थेरेपेटिक्स में आपको समझ में ही आ रहा होगा कि जिसमें हम थेरेपेटिक यूजेस पढ़ेंगे, ठीक है, ठीक है, कि किस तरीके से प्रयोग करेंगे, इफेक्ट ऑफ the drug की क्या, किस तरीके से यूज़ करेंगे, क्या उसके गुण होंगे, क्या उसकी मात्रा होगी, किस व्याधि में प्रयोग करेंगे, तो ये सारी चीज़ें हैं उसके थेरेपेट फार्माकोथेरेपेटिक्स में आता है। तो योग विज्ञानी में हमने क्या देखा, जो हमने विभिन्न योग बनाए थे, चूर्ण वटी और आशा वरिष्ठ आदि बनाए थे, तो उनकी मात्रा, काल और उनका प्रयोग आदि का विचार किसमें किया जाता है, योग विज्ञानी के अंतर्गत किया जाता है। और इसे दो भागों में विभाजित किया गया, एक पहला कौन सा है, गुण कर्म विज्ञानी और दूसरा प्रयोग विज्ञानी, ठीक है। तो गुण कर्म विज्ञानी इसमें क्या होगा, द्रव्यों के, ठीक है, रस का, वीर्य का, विपाक का, गुण का, प्रभाव का वर्णन करना है। रस पंचक से विभिन्न शरीर अवयवों पर उनके कर्मों का अध्ययन करना है, तो उस किसके अंतर्गत पढ़ेंगे हम, गुण कर्म विज्ञानी के। प्रयोग विज्ञानी आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, प्रयोग से तो कर्म, गुण और कर्म के आधार पर द्रव्यों के विविध प्रयोग, उनकी मात्रा, उनका अनुपान आदि का वर्णन करते हैं, अध्ययन किया जाता है, ठीक है, वो किसमें आता है, प्रयोग विज्ञानी। चलिए इसको रिवाइज कर लीजिए। देखिए सबसे पहले द्रव्य गुण विज्ञान, ठीक है ना, द्रव्यों के कौन कौन से द्रव्यों के, तो वनस्पतिक, जंगम और खनिज द्रव्यों का वर्णन किया जाता है, ठीक है, उसे हम द्रव्य विज्ञान कहते हैं, ठीक है। अब द्रव्य विज्ञान में सबसे पहले क्या आता है, नाम रूप विज्ञान, जिसमें नाम वगैरह पढ़ेंगे, नाम, कुल, जाति, स्वरूप, हैबिटेट कहाँ से है। संयोग विज्ञान है तो संयोग करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, द्रव्यों का कलेक्शन करेंगे, संग्रहण, उसका स्टोर करेंगे, उसके बाद उसको विभिन्न कल्पनाओं में निर्मित करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों का वर्णन हम किसमें करते हैं, संयोग विज्ञान में, ठीक। उसके बाद योग विज्ञान यानी कि उसकी मात्रा, काल और प्रयोग क्या है, जो योग हमने बना लिए थे संयोग विज्ञान से।
ठीक है, उनका, उनकी मात्रा कितनी देना है, किस काल में देना है, किस व्याधि में कितनी मात्रा में प्रयोग करना है, ठीक है, तो ये सब किसके अंतर्गत पढ़ेंगे हम, योग विज्ञानी। ठीक, योग विज्ञानी को दोबारा दो भागों में विभाजित किया गया है। गुण कर्म विज्ञानी की ड्रग क्या काम कर रही है हमारी बॉडी में, तो ड्रग यानी कि द्रव्यों के रस, वीर्य, विपाक आदि प्रभाव आदि का वर्णन जिसमें किया जाता है उसे क्या कहते हैं, गुण कर्म विज्ञानी। और प्रयोग कितनी मात्रा में देना है, किस व्याधि में प्रयोग करना है, किस अनुपान का सेवन करना है, तो इन सब का अध्ययन किसमें करेंगे, प्रयोग विज्ञानी में। उसके बाद देखिए मौलिक पदार्थ क्या है हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट, तो सप्त पदार्थ हैं, कौन कौन से हैं, द्रव्य है, रस, गुण, वीर्य, विपाक, प्रभाव और कर्म। ठीक है, इन्हीं को क्या बताया गया है, द्रव्य गुण के सप्त पदार्थ बोला गया है। सबसे पहले देखिए द्रव्य, द्रव्य क्या होता है, तो यत्र आश्रिता कर्म गुणा कारणम समवाय यत्र द्रव्यम, यानी कि जिस, ठीक है ना, जिसमें यत्र आश्रिता, आश्रित रहते हैं कौन, कर्म और गुण, तो जिसमें गुण और कर्म जो रहते हैं आश्रित रहते हैं, और कैसे आश्रित रहते हैं, कारणम समवाय, समवाय संबंध से, अपृथक भाव, कभी ना हटने वाले जो रहता है, ठीक है ना, भाव से समवाय संबंध बना करके आश्रित रहते हैं किसमें, द्रव्य में, तो उसे हम क्या कहते हैं, द्रव्य कहते हैं। ठीक है, जैसे कौन कौन से हो गए, हारितकी, आम्लकी, विभीतकी, ये त्रिफला, ठीक है, ये सारे जो रहते हैं ड्रग्स हैं। उसके बाद क्या है, गुण क्या है, उसकी प्रॉपर्टी, समवायी तो निश्चेष्ट कारणम गुण है, ठीक है ना, जो द्रव्य में समवायी संबंध से रहता है और निश्चेष्ट यानी कि क्रियाहीन रहता है, ठीक है, कार्य नहीं करता है, उसे हम क्या कहते हैं, गुण कहते हैं। कौन कौन से हो गए, शीत, उष्ण, स्निग्ध, रूक्ष आदि बहुत सारे गुण रहते हैं। आपने फर्स्ट ईयर में पदार्थ विज्ञान में इकतालीस गुणों का वर्णन किया होगा, ठीक है, पढ़ा होगा उसके बारे में। रस क्या होता है, टेस्ट, रस्यते आस्वाद्यते इति रसा, यानी कि जीवा के द्वारा जो जिस द्रव्य का स्वाद लिया जाता है, ठीक है ना, आस्वादन किया जाता है, उसे क्या कहते हैं, रस कहते हैं। कौन कौन से हो जाएंगे, तो मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय, छह रसों का वर्णन किया गया है। उसके बाद देखिए विपाक क्या होता है, विशिष्ट पाका विपाक, यानी कि अवस्था पाक से द्रव्यों में जो विशिष्ट पाक होता है उसे हम क्या कहते हैं, विपाक कहते हैं। ठीक, उसके बाद वीर्य क्या है, उसकी पोटेंसी, ठीक है, तो वीर्यम तो क्रियते ये नहीं या क्रिया, यानी कि जिसके द्वारा क्रिया की जाती है, ठीक है, कोई भी क्रिया को परफॉर्म किया जाता है, कोई भी क्रिया की जाती है, उसे हम क्या कहते हैं, वीर्य कहते हैं। ठीक है, अब द्विविध वीर्य का वर्णन भी किया गया है और अष्टविध वीर्य का भी वर्णन किया गया है। अष्टांग में आप पढ़ के भी आ चुके हो। द्विविध वीर्य में कौन से होते हैं, शीत वीर्य, उष्ण वीर्य, और अष्टविध वीर्य में कौन सा आता है, तो स्निग्ध, रूक्ष, शीत, उष्ण, गुरु, लघु और मंद और तीक्ष्ण। उसके बाद प्रभाव क्या होता है, तो प्रभाव एक स्पेसिफिक एक्शन होता है। रस आदि साम्य, ठीक है, यह रस आदि के जो होता है रस वीर्य विपाक आदि के समान होते हुए भी यत कर्म विशिष्ट, जो भी विशेष कर्म किया जाता है द्रव्यों के द्वारा जो विशेष कर्म परफॉर्म किया जाता है रस आदि के समान होने पर भी उसे हम क्या कहते हैं, प्रभाव कहते हैं। जैसे अर्जुन क्या रहता है, वो हृदय कर्म को देता है, दिखाता है। दंती में क्या है, रेचन कर्म होता है। शंख पुष्पी जो रहती है वो मेध्य कर्म को प्रभाव उसका।
उसके बाद कर्म क्या है, तो संयोगे चो विभागे च कारणम द्रव्याश्रितम, जो संयोग और विभाग का कारण हो, संयोगे च विभागे च कारणम, संयोग और विभाग का कारण हो। द्रव्य आश्रितम यानी कि द्रव्य में आश्रित हो, कर्तव्य से क्रिया, ठीक है ना, क्रिया कर्म करने वाला हो, और कर्म न अन्यत अपेक्षित, यानी कि कर्म किसी की भी अपेक्षा नहीं रखता हो, उसे हम क्या कहते हैं, किसी की भी अपेक्षा नहीं रखता उसे हम क्या कहते हैं, कर्म कहते हैं। जैसे कौन कौन से, वमन, विरेचन, बृंहण, लंघन आदि कर्म। तो आज हमने क्या देखा, फर्स्ट पॉइंट को कवर किया, उसमें क्या था, द्रव्यगुण शास्त्र की परिभाषा और सप्त पदार्थ। तो चलिए इसे जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। द्रव्य गुण शास्त्र की परिभाषा क्या है, जिसमें द्रव्यों के नाम रूप, द्रव्याणाम नाम रूपाणी, गुण कर्मों का और प्रयोगों का वर्णन जिस शास्त्र में किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, द्रव्य गुण कहते हैं। प्रयोजन क्या है कि स्वस्थ व्यक्ति को स्वस्थ रख, स्वस्थ रखना और आतुर यानी कि रोगी के रोगों का निवारण करना। किससे करना, द्रव्यों से करना। कारणभूत, कारण यानी कि साधनभूत किसे बताया गया है, द्रव्य को बताया गया है कि वैद्य जो रहता है वो कार्य करने वाला रहता है, लेकिन अगर उसे कारण यानी कि साधन के रूप में द्रव्य नहीं मिलेगा तो वो अपनी चिकित्सा को संपादन नहीं कर पाएगा। धनुष के समान समानता बताई गई है। धनुष यानी कि धनुष चलाने वाला जिस प्रकार उसको साधन के रूप में तीरों की आवश्यकता पड़ती है अपने लक्ष्य को भेदने के लिए, उसी प्रकार वैद्य को भी अपने कारणभूत साधनभूत द्रव्यों की आवश्यकता पड़ती है चिकित्सा कर्म को करने के लिए। महत्व क्या है, चिकित्सा कर्म को सफल बनाने के लिए द्रव्यों का युक्तिपूर्वक और योजनापूर्वक प्रयोग किया जाता है। दूसरा क्या बोला है, शास्त्र के समान समानता बताई गई है। अगर शास्त्र के समान समानता बताई गई है, शास्त्र को अच्छी तरीके से पढ़ा है तो वो आपके लिए हितकर है, लाभकारी। अगर नहीं पढ़ा है तो वो अहितकर है। उसी प्रकार ज्ञानपूर्वक प्रयोग करेंगे तो जीवनदायक है, अमृत के समान। अज्ञानता पूर्वक प्रयोग करेंगे तो विष के समान प्राणहार है। आयुर्वेद की परिभाषा बताई है। आयुर्वेद की परिभाषा बताते हुए द्रव्य गुण का महत्व भी बताया है। क्या बोला है, यत्र यत्र आयुष्याणि अनायुष्याणि च द्रव्यगुण कर्माणि वेद्यत तो अप्य आयुर्वेद, यानी कि जिसमें आयुष्य द्रव्यों का और अनायुष्य द्रव्यों के गुण कर्मों का वर्णन बताया गया, विवेचन बताया गया, उसे हम क्या कहते हैं, आयुर्वेद कहते हैं। कहाँ पर बताया, चरक सूत्र तीस में बताया है, ठीक है। उसके बाद द्रव्य गुण को दो पार्ट में डिवाइड किया है, पदार्थ विज्ञान जिसमें हम सप्त पदार्थ पढ़ते हैं और द्रव्य गुण जिसमें हम द्रव्यों के बारे में पढ़ते हैं। उसके बाद फिर द्रव्य गुण को नाम रूप विज्ञान, योग विज्ञान और संयोग विज्ञान में विभाजित किया गया है। योग विज्ञान को पुनः दो भागों में विभाजित किया गया है, गुण कर्म विज्ञान और प्रयोग विज्ञान। द्रव्य गुण यानी कि जिसमें द्रव्यों के वनस्पतिक, जांगम, खनिज द्रव्यों का वर्णन हो, उसे हम द्रव्य गुण विज्ञान कहते हैं। नाम रूप यानी कि जिसमें द्रव्य के नाम, जाति, स्वरूप आदि का वर्णन किया गया हो। संयोग यानी कि उनका संग्रहण, संरक्षण, उनका निर्माण, उसे उसका वर्णन किया, उसे संयोग विज्ञानी। योग विज्ञानी यानी कि उनकी मात्रा, काल और प्रयोग का वर्णन, उसे योग विज्ञान कहते हैं। अब योग विज्ञान में गुण कर्म विज्ञान जिसमें द्रव्यों के रस, वीर्य, विपाक आदि का वर्णन किया गया और प्रयोग यानी कि उनकी मात्रा, अनुपान और उनके प्रयोग का वर्णन उसे क्या कहते हैं, प्रयोग विज्ञानी कहा गया।
सप्त पदार्थ में सबसे पहले क्या आता है? द्रव्य आता है, ठीक है। तो जिसमें गुण और कर्म आश्रित रहते हैं और समवाय संबंध से रहते हैं। गुण क्या होता है? जो समवाय संबंध से द्रव्य में रहता है और निष्क्रिय है, निश्चेष्ट है। रस क्या है? जीवा के द्वारा जिसे, जिसका आस्वादन किया जाता है, ठीक है, अनुभव किया जाता है, उसे क्या कहते हैं? रस कहते हैं। विपाक क्या है? आस्था पाक से द्रव्यों का जो विशिष्ट पाक किया जाता है, ठीक है ना, अवस्था पाक से जिस अवस्था पाक से द्रव्यों का जो विशिष्ट पाक किया जाता है उसे क्या कहते हैं? विपाक कहते हैं। वीर्य यानी कि जो भी क्रिया की जाती है उसे क्या कहते हैं? जिसके द्वारा क्रिया की जाती है उसे क्या कहते हैं? वीर्य कहते हैं। प्रभाव यानी कि रस आदि के समान होने पर भी एक विशिष्ट कर्म देखा जाता है, द्रव्यों में एक विशेषता देखी जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? प्रभाव। और कर्म क्या होता है? जिसमें जो संयोग और विभाग का कारण हो, द्रव्य में आश्रित हो, क्रिया कर्म करने वाला हो और किसी और की अपेक्षा ना रखता हो, उसे हम क्या कहते हैं? कर्म कहते हैं। तो ये आज अपन ने फर्स्ट पॉइंट को कवर किया है, आगे नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तब तक के लिए इसे पढ़िए और कोई भी डाउट आता है तो आप डाउट सेशन में पूछ सकते हैं, डाउट क्लास में, ठीक है। Thank you so much.